हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे minimum marks के बारे में। minimum marks आपका कितना होना चाहिए ताकि आपका एडमिशन IITs में हो सके, इसके बारे में Complete Information है। बहुत सारे बच्चे ये पूछते हैं कि सिर्फ हमको मार्क्स बता दो ताकि हमारा एडमिशन IITs में हो जाए, कोई भी आईआईटी कोई भी ब्रांच में हो जाए। तो उसके बारे में बात करेंगे। 23 IITs है इंडिया में और जो सबसे पहला आईआईटी है वो है आपका IIT Kharagpur, then IIT Bombay, और जो लास्ट आईआईटी है वो है आपका आईआईटी गोवा। और ओवरऑल मैं आपको बताऊं तो इंडिया के सारे स्टेट्स में, मतलब कि 23 स्टेट्स में इनके IITs हैं। और IITs आपको पता होना चाहिए कि गवर्नमेंट फंडेड इंस्टीट्यूट्स हैं, यानी कि पूरा जो इनका खर्चा है वो गवर्नमेंट उठाती है और इंडिया के प्रीमियर इंस्टीट्यूट्स हैं। लेकिन बच्चों को फीस पेड करना भी होता है, इस बात का भी ध्यान रखना होता है। बेसिक जो फीस है वो पे करना होता है। अगर आपको अपना फीस माफ़ करवाना है तो आपको इनकम सर्टिफिकेट वहाँ पे दिखाना होगा, तो उसके हिसाब से आपको फीस आ, कम कर दी जाएगी। अब बात करते हैं minimum marks के बारे में कि minimum marks कितना होना चाहिए ताकि आपका एडमिशन IITs में हो सके। ओवरऑल जो यहाँ पे एग्जामिनेशन होते हैं जेईई एडवांस के, वो टोटल 360 नंबर के एग्जामिनेशन होते हैं। तो यहाँ पे कुछ बातें लिखी गई है, रैंक लिस्ट है, रैंक के बेसिस पे ही आपका जोसा में काउंसलिंग होता है, और minimum percentage of marks in each subject, मतलब कि एक सब्जेक्ट में आपका कम से कम 10% मार्क्स होना चाहिए। 10% की बात करें तो ये आपका 36 होता है और ओवरऑल 35% आपके पास मार्क्स होने चाहिए, यानी कि अप्रॉक्स कह लो वन ट्वेंटी नंबर आपके होने चाहिए। लेकिन आपको बताना चाहूँगा कि पिछले साल क्या हुआ कि 95 जिन बच्चों का नंबर आया उनका एडमिशन आईआईटी में हुआ। कौन से ब्रांच कौन से आईआईटी की बात नहीं कर रहा मैं, सिर्फ बात कर रहा हूँ कि उनका आईआईटी में एडमिशन हो सकता है। बच्चे ये पूछते हैं कि सिर्फ हमको आईआईटी में जाना है, ज़रूरत नहीं है हमें कौन सा ब्रांच मिले कौन सा आईआईटी, सिर्फ आईआईटी में। तो आपको बता दूं, अगर आप 30% नंबर ले आते हो, यानी कि 30% अगर आप नंबर ले आते हो, अप्रॉक्स 108 नंबर मार्क्स ले आते हो आप, तो आपका एडमिशन हो सकता है कॉमन रैंक लिस्ट, यानी कि जो जनरल कैटेगरी कैंडिडेट है, जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए 9% मार्क्स एक सब्जेक्ट में, तो ओवरऑल 27 कह सकते हो। अगर आप नाइन्टी फाइव या फिर 90 नंबर ले आते हो तो एडमिशन हो सकता है। ओबीसी एनसीएल के लिए यहाँ देख सकते हो 9% मार्क्स एक सब्जेक्ट में, ओवरऑल 31.5%। एससी के लिए आपका 5% मार्क्स और एसटी के लिए 5% मार्क्स। तो ओवरऑल बात करें एससी के लिए तो 15% होना चाहिए, यहाँ देख सकते हो 15%। तो 15% मीन्स आप सोच सकते हो अगर आप 50 नंबर ले आते हो तो आप एससी कैटेगरी में हो, उनको रिजर्वेशन मिलता है तो उनको एडमिशन हो सकता है। और यहाँ देख सकते हो common PWD 5%, general EWS PWD 5%, OBC NCL 5%, SC PWD 5%, ST PWD 5% और preparatory course rank list 2.5%। तो आपको अगर इतना परसेंटेज आता है नंबर का, नंबर 360 है, परसेंटेज आप खुद से कैलकुलेट कर लेना।
अब बात करते हैं कि आपको रैंक प्रिपेयर किया जाता है, ठीक है, मिनिमम रैंक प्रिपेयर किया जाता है तो आप जोसा काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर पाओगे। वो मैंने पहले जो बताया वो एडमिशन का था, ये आपका कम से कम इतना नंबर लाना होगा तभी आपका रैंक प्रिपेयर किया जाएगा। तो जो सी आर एल कैटेगरी है उनको मिनिमम एक सब्जेक्ट में छः नंबर और मिनिमम एग्रीगेट मार्क की बात की जाए तो 63 प्लस नंबर लाना होगा। और 63 नंबर में आपको कोई भी आईआईटी मिलने वाला नहीं है। 95 प्लस जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए मिनिमम 5 मार्क्स चाहिए एक सब्जेक्ट में और ओवरऑल 56 चाहिए। अब देखो 56 में आपको कोई भी आईआईटी मिलने वाला नहीं है, उससे ज़्यादा नंबर आपको लाना होगा। मिनिमम 80 90 नंबर लाना होगा तब आपको मिल सकता है। ओबीसी एनसीएल की बात करें तो पाँच नंबर एक सब्जेक्ट में और ओवरऑल 56, एसटी के लिए तीन नंबर और 31, एस सी की यहाँ पे देख सकते हो एस सी एस टी दोनों के सेम ही है, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। इसके अलावा जो अदर कैटेगरीज हैं उनके रैंक यहाँ पे आप इजीली आप देख सकते हो। तो ओवरऑल सारे रैंक मैं बताने वाला नहीं हूँ, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको डिस्कस कर देता हूँ। अब देखो कट ऑफ मार्क क्या होता है। कट ऑफ मार्क आपको जानकारी होनी चाहिए। और देखो बेसिक कुछ नंबर होते हैं जिसको आपको लाना होता है तभी आप एलिजिबल होते हो काउंसलिंग के लिए। वैसे तो बच्चे जीरो मार्क्स भी लाते हैं, दस नंबर भी लाते हैं, लेकिन वो एलिजिबल नहीं होते हैं। कुछ जनरल गाइडलाइंस हैं जिसको आपको फॉलो करना होता है IITs में एडमिशन के लिए। और जोसा काउंसलिंग मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कितना नंबर आपको चाहिए। तो ये कुछ डिटेल्स हैं, देख सकते हो यहाँ पे जेई एडवांस कट ऑफ के बारे में बताया गया है। JEE advance cut off in a minimum qualifying marks the student need to secure to be included in the rank list. कम से कम नंबर लाना होगा ताकि आप रैंक लिस्ट में आ सको। मिनिमम एग्रीगेट मार्क्स भी आपको चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स में ताकि आपका एक अच्छा स्कोर बन सके। और देखो जेई एडवांस का जो कट ऑफ है ना, आईआईटी कॉलेज अलग अलग अपनी तरफ से निकालती है, यानी कि कट ऑफ रिलीज करती है। और जो काउंसलिंग है वो जोसा करता है। कट ऑफ मार्क्स कहाँ से पता चलता है, तो ओपनिंग एंड क्लोजिंग रैंक वहाँ से पता चलता है। और सेपरेट जो जितने भी IITs हैं वहाँ पे रिलीज़ किए जाते हैं। Different IITs different cut off marks release करते हैं उनके कोर्सेज के बेसिस पे, उनके ब्रांचेस के बेसिस पे। अब आपको ये भी बताना चाहूँगा कि ओवरऑल two lakh fifty thousand candidates eligible होते हैं जेई एडवांस एग्जामिनेशन के लिए। लेकिन इस साल क्या हुआ कि टोटल 1.6 लाख कैंडिडेट ही रजिस्टर किए हैं एग्जामिनेशन के लिए। कैटेगरी वाइज यहाँ पे स्टूडेंट देख सकते हो जो जितना कैटेगरी है उनका। अब जेई एडवांस एग्जामिनेशन आपका कंप्लीट हुआ और आपको पता है कि जो जेई एडवांस एग्जामिनेशन होते हैं उसमें दो पेपर होते हैं, पेपर वन और पेपर टू, और दोनों पेपर में एग्जामिनेशन देना इंपॉर्टेंट है, तभी आप रैंक लिस्ट में आ सको। Timing nine A M to twelve P M और टू थर्टी टू आपका फाइव थर्टी है। इसके अलावा बताना चाहूँगा कि अगर आपका एडमिशन IITs में नहीं होता है तो उसके अलावा भी कुछ इंस्टीट्यूट हैं, जैसे कि आपका I S C Bangalore, I S C R बरहमपुर, भोपाल, कोलकाता, मोहाली, पुणे, तिरुवनंतपुरम, तिरुपति, फिर आपका IIST Thiruvananthapuram, Rajiv Gandhi Institute of Petroleum Technology Raebareli, Indian Institute of Petroleum Energy Visakhapatnam. तो ये कुछ इंस्टीट्यूट हैं जिनके वेबसाइट पे जाके आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो या फिर डायरेक्टली आप कॉल भी कर सकते हो एडिशनल इन्फॉर्मेशन के लिए, लेकिन आपका JEE Advanced का रैंक यहाँ पे होना मैंडेटरी है। ये तो हमने बता दिया सब कुछ डिटेल, लेकिन आपको बताना चाहूँगा हमारे तरफ से एक Counselling Form दिया जा रहा है आपको, जिसको आपको फिल करना है। ये एक पेड काउंसलिंग है, अगर कोई भी बच्चा पेड काउंसलिंग लेने आ जाता है तो पेड काउंसलिंग ले सकता है। इसमें आपको हम लोग आपको चॉइस फिलिंग में मदद करने वाले हैं, कौन से ब्रांच पे यानी कि कौन से रैंक पे कौन सा ब्रांच आपको मिल सकता है, I I Ts, N I Ts, triple I Ts और जी एफ टी आईज, सभी में एडमिशन के लिए आपको किस तरह से अप्लाई करना है, ये सारी चीज़ें में हम लोग हेल्प करेंगे और आपके रैंक पे क्या कॉलेज मिलेगा हम आपको बताएंगे। तो अगर आपको काउंसलिंग लेना है तो Counselling Form फिलअप कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में, जिसका फीस है पाँच सौ रुपया बेसिक फीस है। ये हमारा Telegram Channel है, जाके ज्वाइन कर सकते हो वीडियोस के अपडेट के लिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है या फिर Telegram ऐप में सर्च कर लो at the rate pallavashu films. Channel के Support के लिए Subscribe कर देना, बेल आइकन बटन को प्रेस कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना, Share कर देना। Thank you for watching, thank you.